हेलो दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग सब अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग doctor kc Sinha कक्षा एट अध्याय थ्री वर्ग और वर्गमूल प्रश्नावली तीन दशमलव एक का क्वेश्चन नंबर दो नंबर क्वेश्चन को हल करेंगे। तो देखिए वो कहता है निम्नलिखित संख्याओं में से कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है। कहता है ये चार गो संख्या दिया हुआ है, इसमें से जो हुआ आपको बताना है कि कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है। ठीक है, तो चलिए इसको जो है वो हम हल करते हैं, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो देखिए ये जो है वो हम आपको हम यानी कि कुछ बातें यानी कि बताते हैं जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको जो है वो आप लोग हमेशा याद रखिएगा। ठीक है, तो देखिए ये जो है वह यानी कि यदि किसी संख्या यदि यदि किसी यदि किसी यदि किसी संख्या यदि किसी संख्या के इकाई इकाई स्थान यदि किसी संख्या के इकाई स्थान इकाई स्थान का अंक यदि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक दो हो या फिर तीन हो या फिर सात हो या फिर जो है वह आठ हो तो वह संख्या वह संख्या पूर्ण वर्ग संख्या पूर्ण वर्ग संख्या नहीं होती है, नहीं होती हैं। देखिएगा आप लोग याद रखिएगा। देखिए यदि किसी संख्या के इकाई स्थान का अंक इकाई स्थान पे जो है वह दो रहे, तीन रहे, सात रहे, आठ रहे, ये चार गो यानी कि अंक रहे तो वह संख्या जो है वह पूर्ण वर्ग नहीं होगा। तो देखिए ये जो है वह यानी कि आपको बस यही याद रखना है, इकाई स्थान पे दो तीन सात आठ यही रहना चाहिए। तो अब देखिए निम्नलिखित संख्या में कौन सी संख्या पूर्ण वर्ग है, तो यहाँ पे लिख दीजिएगा, क्या लिख दीजिएगा, हल दे दीजिएगा। ये तो हमारा रफ था, ये इसको आपको समझाने के लिए किया था यानी किए थे। तो अब देखिए पूर्ण वर्ग संख्या यहाँ पे लिख दीजिएगा, पूर्ण वर्ग संख्या पूर्ण वर्ग संख्या निम्नलिखित हैं, निम्नलिखित हैं, निम्नलिखित हैं। तो अब देखिए इसको जो है वो आपको चूज करके बताना है कि कौन कौन सी संख्या जो है वह पूर्ण वर्ग है। तो पहले हम देख लेंगे कि कौन कौन पूर्ण वर्ग नहीं है। ठीक है, तो जो पूर्ण वर्ग नहीं होगा यानी कि जो पूर्ण वर्ग नहीं होगा और जितना भी संख्या बच जाएगा तो हमारा पूर्ण वर्ग हो जाएगा। तो देखिए दो तीन सात आठ, तो देखिए ये जो है वह छः आ रहा है। तो देखिए ये जो है वह दो तीन सात आठ यानी इस सभी में से कोई भी नहीं है, ये संख्या हमारा पूर्ण वर्ग है। ठीक है, तो अब देखिए इसको हम देख लेते हैं। तो देखिए दो आ रहा है तो ये संख्या हमारा पूर्ण वर्ग नहीं होगा। अब देखिए सात आ रहा है तो सात, ये भी संख्या हमारा पूर्ण वर्ग नहीं होगा। तो देखिए इसमें जो है वो कौन कौन संख्या जो है वो पूर्ण वर्ग है। तो आप कहेगा सर एक छत्तीस आ रहा है, तो अब देखिए इकतीस, इकतीस जो है वह किसी भी संख्या यानी कि कोई भी संख्या का ये वर्ग नहीं है। तो देखिए ये जो है वह इकतीस, ये छत्तीस जो है वह देखिए ये जो है वह छः का स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस होता है। अब देखिए हम पाँच का स्क्वायर ले लेंगे तो देखिए छत्तीस से एक्चुअली इकतीस कम है। तो देखिए छः के बाद पाँच होता है, पाँच का स्क्वायर कितना होता है, पच्चीस होता है। तो देखिए इसके बीच में कोई भी संख्या नहीं है, ये भी संख्या हमारा पूर्ण वर्ग नहीं है, तो हमारा क्या हो जाएगा छत्तीस।
इसका जो है वो हमारा आंसर छत्तीस ही हो जाएगा, ठीक है। तो I hope कि आप लोग ये जो है वो क्वेश्चन बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं इसके तीन नंबर क्वेश्चन के साथ। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट एंड अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।